भारत और अस्ट्रेलिया की बीच पांच टेस्ट मैचों की सीरीज का दूसरा मैच 6 दिसंबर से एडिलेट में खेला जाना है। अब सीरीज का दूसरा मैच 6 दिसंबर से एडिलेट में खेला जाएगा। ये डे नाइट मैच होगा जो पिंक बॉल से खेला जाएगा। पिशली बार टीम इंडिया पिंक बॉल टेस्ट में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 36 अनों पर ही ओल आउट हो गई थी। ऐसे में भारती टीम इस बार तैयारियों में कोई कवी नहीं छोड़ना चाहती लेकिन ऑस्ट्रेलिया से टीम के लिए एक बुरी खबर सामने आई है। पिंक बॉल टेस्ट की तैयारी के लिए टीम इंडिया प्राइम मिनिस्टर 11 के खिलाफ दो दिरस्य वाम अप मैच कैनबरा के मानुका करने के लिए सिर्फ दो दिन मिलने थे और अब उन्हें सिर्फ एक दिन मिलेगा और प्लेइंग 11 की समस्या को भी दूर करना पड़ेगा। बता दे कि भारती टीम के कप्तान रोहिच्छर्मा पहले टेस्ट में नहीं खिल पाए थे। ऐसे में उनके लिए भी ये वाम अप मैच खेलना काफी जरूरी है लेकिन बारिश के वज़े से अब भारती टीम को एक ही दिन में सभी सवालों के जवाब ढूनने पड़ेंगे। टीम इंडिया और प्राइम मिनिस्टर 11 की टीमों के बीच इस मैच का अब एक ही दिन बचा हुआ है। ऐसे में टीम इंडिया की पिंग बॉल से प्रैक्टिस का मौका मिल पाए। अब इस मैच की शुरुआत सुबह 9 बच कर 10 मिनिट पर होगी और 8 बच कर 40 मिनिट पर इसका टॉस हो जाएगा। ये मैच इसलिए जादा इंपोर्टन है क्योंकि भारत पिंग बॉल के खिलाफ जादा मैचस नहीं खेलता जो भी मैचस उसने जीते हैं तीन मैचस जो घर पे जीते हैं जो खेले हैं वह अपने ही घर पर जीते हैं और वहाँ पे भारत की कंडिशन और भारत को पता है कि किस तरह से खेलना है बट जो एक Overseas match भारत ने पिंग बॉल केला है वो ऑस्टेला के खिला था जहाँ पे बह प्रक्टिस कर रहे हैं और उन्हें भी एक मैश प्रक्टिस मिल जाए ताकि एडिले टेस्ट में यह कंफर्म हो जाए कि वो खेलेंगे या नहीं तो इससे भारत की प्लानिंग स्ट्रेटिजी बैटिंग और सबका पता चलेगा बट पहला दिन बारिश ने धुल दिया अब दूसर दिन उमीद है कि पूरा मैश हो और एटलीस भारत को अपनी प्रेपरेशन करने का मौका मिला ताकि जब 6 दिसमर को भारत दूसरा टेस्ट मैश खेले तो वहाँ पे जो थ स्ट्रेटिंग देनी है और किस तरह से स्ट्रेटिजी बनानी है